Madhav Sheth ने Realme को छोड़ दिया। बिल्कुल इसी हफ़्ते यहाँ पे न्यूज़ आई है कि Madhav Sheth जिन्होंने Realme को शुरू किया था लगभग आज से पाँच साल पहले, उन्होंने Realme को यहाँ पे छोड़ दिया। यानी कि Madhav Sheth की जर्नी काफ़ी अच्छी थी, Realme में काफ़ी कमाल के फोन्स लाए थे। हाल ही में देखा तो उन्हें प्रमोशन भी मिला था, वो Realme India से Realme ग्लोबल के अंदर भी चले गए थे। देखा है तो Madhav Sheth ने तो काफ़ी काम किया था, लेकिन अब देखने वाली बात हो कि Realme का यहाँ पर क्या होता है, क्योंकि जब से Madhav Sheth ने छोड़ा है ना, Realme काफ़ी सारे फोन्स तो निकाल रही है, लेकिन मार्केट में उसका अच्छा रिसेप्शन नहीं हो रहा। इवन लास्ट रिपोर्ट की बात करें तो जो Realme कंपनी है वो एक जमाने में जहाँ पे सेकंड पोजीशन थर्ड पोजीशन पे आती थी ना, वो फोर्थ फिफ्थ पे यहाँ पे खिसक चुकी है। अब देखने की Realme की यहाँ पे कहानी क्या होती है Madhav Sheth के छोड़ने के बाद। लेकिन अगर हम बात करें तो Madhav Sheth के आगे का प्लान यहाँ पर क्या है, तो एक रिपोर्ट आई थी यहाँ पे लास्ट वीक, उसमें पता चला था कि Madhav Sheth जो वो Honor India को ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन Honor वालों ने इस चीज का कोई भी कंफर्मेशन नहीं दिया। Madhav Sheth पहले Realme में तो Realme से रिजाइन करने की न्यूज नहीं है, लेकिन पहले Honor ज्वाइन करने की न्यूज आ गई। तो मेरे को लगता है कि बिहाइंड द सीन चीजें चल रही होंगी और काफी सारी चीजें सॉर्ट आउट करने के बाद ही कंपनी ऐसी चीजें को अनाउंस करती है। तो एक बार Realme ने अनाउंस करती तो हो सकता है कि वो Honor ज्वाइन करने वाले हो, तो हो सकता है कुछ दिन के बाद या अगले महीने इसकी न्यूज यहाँ पर आ सकती है कि Honor India के वो हेड बन गए यहाँ पे। और बेसिकली इससे काफी इंटरेस्टिंग बात होती है कि Realme को उन्होंने स्क्रैच से शुरू किया था, पीछे ऑब्वियसली ओप्पो की बैकिंग थी, लेकिन अब Honor की बात करें तो Honor भी India में अपना कमबैक कर सकती है। देखो Honor के जाने की रिपोर्ट्स पिछले साल से आ रही थी, जिसके अंदर मैंने बताया था कि Honor का फोन अभी मत लो, क्योंकि Honor के जो फोन है वो तो मार्केट में है नहीं। अभी Honor लैपटॉप में चलता है और कुछ एक्सेसरीज है मार्केट के अंदर वो बिकते हैं Honor के, लेकिन Honor India में ना ही अपने अभी फोन बनाता है ना ही फोन्स को बेचता है। तो डेफिनेटली Honor को हो सकता है कि अब जो कमबैक हो गया Honor का ग्लोबल लेवल पे, तो सोच रहा हूँ कि India में भी चलो हम अपनी शुरुआत करते हैं और कोई इंडियन को अपना फेस बनाते हैं, इसलिए Madhav Sheth हो सकता है इस चीज़ को ज्वाइन करने वाले हो। लेकिन अभी भी Honor की तरफ से कोई न्यूज़ नहीं है कि कब आएगा, कैसा आएगा, कौन से फोन्स आएंगे, क्या प्राइस रेंज होगी, फोन India में बनेंगे, इंपोर्ट होके आएंगे, कोई भी न्यूज़ नहीं, हमने सब जगह चेक कर लिया। Honor ग्लोबल के पास भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं कि Honor का India में फोन बिजनेस शुरू हो रहा है कि नहीं हो रहा। लेकिन अगर Honor अगर आती है, अच्छे फोन्स लाती है, तो शायद मार्केट में अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बाय द वे अगर Honor की India में वापसी होती है तो क्या आप लोग Honor के फोन्स को लोगे या नहीं लोगे, ये बात नीचे कमेंट में बता सकते हो। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर मेरे को ये पता चली थी कि यहाँ पे Honor देखा जाए तो बेसिकली इंडियन एंटरप्राइज के साथ पार्टनरशिप करना चाहती है और किसी इंडियन को अपना सीईओ बनाना चाहती है। बेसिकली हाल ही में एक और रिपोर्ट आई थी, उससे पता चलता है कि जो इंडियन गवर्नमेंट है ना, उन्होंने जितनी भी चाइनीज कंपनीज होती है सबको बुलाया और बोला कि यहाँ पे आपकी कंपनीज के अंदर जो इंडियन एंटरप्राइज होती है उनके साथ आपको कोलैबोरेशन वगैरह करना पड़ेगा। इसके साथ ही जितने भी एग्जीक्यूटिव सीनियर लेवल पर होते हैं India में उनको इंडियन ही रखना पड़ेगा। इसके साथ ही इंडियन एंटरप्राइजेस के साथ पार्टनरशिप करके उनको डिस्ट्रीब्यूशन और मैन्युफैक्चरिंग सेटअप करनी पड़ेगी। और यहाँ तक कि ये भी बोला गया कि India के बाहर एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा। बेसिकली अभी क्या रहता है ना कि चाइनीज कंपनी काफी ज्यादा इंडिपेंडेंटली काम करती है और गवर्नमेंट को ये चीज पसंद नहीं है कि यहाँ पे ला रहे हैं लोग, चीजें बना रहे हैं और यहीं के लोगों से पैसा लेके चाइना ले जा रहे हैं। और सिंपल सी बात उन्हें भी समझ में आ गई है कि यहाँ पे देखा तो कोई इंडियन कंपनी अभी मार्केट में स्टैंड आउट नहीं कर सकती। माइक्रोमैक्स ने कमबैक किया, वो फेल हो गई। इसके अलावा लावा एक अच्छा ब्रांड है जो यहाँ पे धीरे धीरे ग्रो कर रहा है, लेकिन लावा के अलावा, सैमसंग के अलावा हर एक कंपनी चाइनीज है जो बड़ी है, चाहे हम Xiaomi की बात कर लें, पूरा बीबी के ग्रुप देख लें।
कि यहाँ पे इंडियंस को थोड़ा बेनिफिट हो, इंडियन एग्जीक्यूटिव्स आए और जो चाइनीज की जो मोनोपोली बन रखी है ना इन कंपनीज में वो कम से कम हो, यानी कि प्रोडक्ट्स वगैरह आए, लेकिन यहाँ पे इंडियन इंटरप्राइज के साथ अगर कोलैबोरेशन वगैरह करेंगे तो ये एक चीज यहाँ पे काफी ज्यादा बेटर हो सकती है। इसके साथ ही बात करें तो एक और न्यूज निकल गई है इसी से रिलेटेड, वो है Xiaomi से। देखो लास्ट वीक Xiaomi को एक नोटिस गया था यहाँ पे ईडी की तरफ से। बेसिकली उनको बोला गया कि इन्होंने गलत तरीके से India से पैसा लेके बाहर पहुंचा है। कुछ कहते कि रॉयल्टीज के फॉर्मेट में पहुंचा है कि जैसे कि अगर कोई कंपनी अगर क्वालकॉम का प्रोसेसर India में यूज कर रही है स्नैपड्रैगन, तो उसे क्वालकॉम को रॉयल्टीज पे करनी पड़ेंगी। लगभग पिछले साल ईडी की रेट पड़ी थी यहाँ पे और अभी तक जो मामला है बैकएंड में यहाँ पे चल रहा है और इसी के चलते पिछले एक साल में Xiaomi के अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। लेकिन देखने वाली बात है कि इसका जो इंपैक्ट होता है Xiaomi के ऊपर किस तरीके से यहाँ पे पड़ता है। Xiaomi की हालत देखा जाए तो जो रेट पड़ी है, जो नोटिस आ रहे हैं, जो केसेस चल रहा है, जो सारी पब्लिक डोमेन में जो इन्फॉर्मेशन आ रही है, लग रहा है कि Xiaomi की हालत इंटरनली शायद इतनी खास नहीं है। लेकिन वहीं अगर हम मैं बात करूं दूसरी चीजों के बारे में, जिसकी बात करें India के स्मार्टफोन बिजनेस के बारे में, तो आप लोग को पता है कि India के अंदर यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग काफी ज्यादा होती है मोबाइल फोन्स की और India देखा तो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मार्केट है। लेकिन यहाँ पे एक रिपोर्ट से पता चला कि 2025 तक India No.1 हो सकता है। यानी कि अभी क्या होता है कि मेजोरिटी जो फोन्स India में बनते हैं वो India के लोकल यूज करने के लिए बनते हैं। लेकिन अब आने वाला प्लान ये कि और भी फोन्स को India में बनाया जाए और उन फोन्स को बाहर एक्सपोर्ट किया जाए, इंक्लूडिंग आईफोन। और एप्पल भी यहाँ पे India में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स वगैरह सेटअप कर रहा है। आपको पता है कि टाटा के साथ पार्टनरशिप करिए, फॉक्सकॉन है, विस्ट्रॉन है। यहाँ तक कि ये भी पता चला कि आईफोन 15 का भी प्रोडक्शन यहाँ पे डे वन से India के अंदर होगा और हो सकता है कि वो आईफोन India से निकल के बाहर बिकने जाए, यानी कि India में ज्यादा से ज्यादा स्मार्टफोन बने और बाहर भी बिकने जाए। इसके बाद जो India वो दुनिया का No.1 smartphone market बन जाए, यानी कि एक ऐसी जगह जहां पे सबसे ज्यादा मोबाइल फोन्स भी यूज भी किए जाते हैं, सबसे ज्यादा मोबाइल फोन्स बनते हैं। और अभी देखा जाए तो चाइना आ गया और अगर हम चाइना को पीछे कर दें एक बहुत बड़ी चीज होगी यहाँ पे। डेफिनेटली फ्यूचर काफी ब्राइट है, स्मार्टफोन इंडस्ट्री भी इवॉल्व करी है। देखो मैं सच बोलूंगा कि टेक्नोलॉजी वाइज चीजें इतनी ज्यादा नहीं हो रही इंडस्ट्री के अंदर, लेकिन अगर हम India में फोन बना के बाहर के लोगों का सप्लाई करें तो यार इससे अच्छी चीज क्या होगी। मतलब कि यूएसए के अंदर कोई फोन यूज कर रहा है जिसके पीछे लिखा हुआ है assembled in India. By the way ये थी कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज हफ्ते की। इनमें से कौन सी चीज आपको सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगी ये बात नीचे कमेंट बताओ। और ये भी बताइए कि अगर Madhav Sheth अगर Honor के साथ वापस आए तो क्या आप उनका फोन लोगे या नहीं लोगे, ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.